कैसे हैं आप सभी, I hope सभी अच्छे होंगे दोस्तों आज के इस छोटी से व्लोग में मैं आपको धरत उनके बहुती प्रसिद्ध दाट काली मंदिर के दर्शन कराने वाली लिए दोस्तों इस छोटी से सफर को साथ में इंजॉय करते हैं दोस्तों दाट काली मंदिर दहरादून आइस बीटी से 10 किलोमीटर की दूरी पर दहरादून और सारनपूर वाले हाईवे पर इस्तित है ऐसे कि आप वीडियो में देख सकते हो कि मंदिर के चारों तरफ आसपास जो एरिया है वो हरा बरा पहाडियों से घिरावा है जिसकी वज़े से यहां का वातवरन काफी सांती और सुकून देने वाला रहता है तो मंदिर पहुशने से पहले आपको एक टरल दिखाई देगी जिसके पीछे मंदिर का बहुत बड़ा रहश्य है जो आगे चल कर आप वीडियो में जानेंगे मंदिर धार्मिक तृष्टी से यहां के स्थानिय लोगों और यात्रियों के लिए बहुती महत्वे रखता है तो आईए चानते हैं इस मंदिर के इतियास और यहां की दिव्य उर्जा के बारे में तो दोस्तों मंदिर से कई माननेता जुड़ी वी हैं लेकिन दहरदुन के लोग नया वाहन खरीदने के बाद डाटकाली मंदिर में पूजा के लिए जरूर आते हैं इसके अलावा अगर कोई व्यक्ति कोई नया काम सुरू करता है तो इस मंदिर में पूजा अर्चना करव अंग्रेजो के टाइम की भी एक पुरानी टनल थी माननेता है कि सुरंग निर्बान के दौरान एक भारतिय इंजिनियर के सपने में मांग डाटकाली ने दर्शन दिये थे नहीं बताया कि जहां सुरंग का निर्मान चल रहा है वहीं उनकी एक मूर्ती है वहीं मूर्ती कामने ही आपको प्रशाद और फूल की मालाये आपको मिल जाएंगी तक यह माता का मंदिर नहीं बना था तो उससे पहले सुरंग बनने में बहुत ज़्यादा अर्चने आती थी लेकिन जैसे ही यह मंदिर बना उसके बाद माता रानी की आशिरवात से तनल का पूरा काम हो पार साइड में ही आपको शू रैक भी मिल जाएगा जिसमें आप फ्री में यहाँ पे अपने सेफ्टली सूस रख सकते हो जोस्तो अगर आप इस मंदिर में नवरात्रे और दसरे के टाइम पे आते हैं तो काफी रश देखने को मिलता है लेकिन आज यहाँ पे भीड नहीं है तो दोस्तो यह है मंदिर का गर्प ग्रया जहाँ पे सामने ही आपको काली माता की एक मूर्ती दिखेगी माता के इस मंदिर में आपको 200 सालों से जलती आ रही है यह अखन जोत वो सामने ही आपको दिखाई भी देगी तो दोस्तो माता की दर्शन करने के बाद परिकरमा लेते वे आपको पीछे की साइड आना है जहाँ पर एक हवन कुंड है तो आप अपनी दूप अगर बद्दी जो भी आप माता के नाम से लेके आये हो वो आप यहाँ पर जला सकते हो यनकुन से right side में अकर आप देखेंगे आगर आप प्रशाद में नारियल है तो आप नारियल को फोड़ के फिर चिल के आदा इस्सा है जो हावन-कुन में डाल देना चाहिए और आदा अपने साथ प्रशाद के रूप में घर लेके जाना चाहिए अवन कुन से थोड़ा सा आगे चलेंगे तो आपको दुर्गा माता की बड़ी सी मूर्थी दिखाए देगी आपको वहाँ पर भी आशिरवात लेना है साथ में वहाँ पर गड़ेजी की भी मूर्थी रखी भी है दोस्तो यह मंदिर न केवल एक धार्मिक स्थल है बलकि नेचर लवर्स के लिए भी एक शानदार जगा है मंदिर के पहार वाला एरिया जहां तक आपकी नजर जाएगी वहां तक हर्याली और पहाड ही दिखते हैं यहां आने वाले लोग धार्मिक्ता के साथ साथ प्रकृती की सुन्दरता का भी आनन्द उठाते हैं तो दोस्तो अगर आप कभी दहरा दुन आएं तो डाट काली मंदिर की यात्रा जरूर करें डाटकाली मंदिर के पास में ही भद्रकाली का मंदिर भी है तेहें डाटकाली मंदिर की बहन थी भद्रकाली तो डाटकाली मंदिर के बाद भद्रकाली मंदिर के दर्शन करने भी जरूरी होते हैं तो दोस्तो अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूले मिलते हैं नेक्स्ट लॉग में